So hey guys welcome back to my new video और इसमें हम करेंगे अपने शूज़ की Unboxing. दोस्तों, इससे पहले मैंने एक लास्ट वीडियो डाली थी बाका बूची शूज़ जो मैंने ऑर्डर किए थे अमेज़न से, उनका review मैंने आपको बताया था और जेन्युइन review था और उस वीडियो को काफ़ी सारे लोगों ने पसंद किया था। तो इसीलिए मैंने एक बार फिर शूज़ ऑर्डर कर दिए, लेकिन इस बार मैंने जानी मानी कंपनी red tape से शूज़ ऑर्डर किए हैं और ये है कैजुअल Mid top Sneakers, यानी कि पिछले शूज़ जो थे वो हाई एंकल थे, ये मिड टॉप है, मतलब कि मिड एंकल साइज के शूज हैं। चलिए review शुरू करते हैं। सो गाइज ये है हमारे शूज का बॉक्स और कितना बढ़िया देखो, ऑरेंज ब्लैक और काफ़ी अच्छी चित्रकारी की गई है। लेकिन चलिए Unboxing करते हैं। सबसे पहले निकलेगा इसका बिल, जो कि मैं आपको बाद में फिर दिखा दूंगा कितने रुपए के शूज़ पड़े हैं मेरे को। यहाँ से मैंने किया, अरे भाई साहब जो मैंने फ़ोटोज़ देखी थी कुछ वैसे ही लग रहे हैं। अब साइज़ बड़ा तो नहीं आ गया, एक बार ये भी चेक कर लेंगे बाद में। तो दोस्तों मैंने ये शूज़ जो हैं दोनों नीचे निकाल दिए हैं और एक बार मैं इनको खुद चेक करके फिर आपको इसके बारे में बताता हूँ कि इसका एक एक फैब्रिक और इसका मटेरियल किस तरह से है। सो गाइज ये शूज़ मैंने सात नंबर सेवन नंबर यूके 25.4 सेंटीमीटर के ऑर्डर किए हैं और इसमें प्राइस आपको दिख रहा होगा 5599। तो चिंता मत करिए, इतने महंगे शूज़ नहीं मैंने ऑर्डर करे हैं, एकदम फ्रेंडली पॉकेट बजट शूज़ हैं ये, ठीक है। तो फिलहाल इसके बारे में पहले जान लेते हैं शूज़ का मटेरियल कैसा है। सो गाइस देख लीजिए, ये है अपने शूज़ और इसके साइड में आपको यहाँ पर एक अलग सी हाईलाइट से मिल जाएगा ग्रे कलर का। ये वाइट कलर का शूज़ है, वैसे नीचे से सोल ब्राउन कलर का। अगर साइड लुक की बात करें तो ठीक लगता है, ये हल्का सा ऑड लग रहा है लेकिन इतना भी ज़्यादा नहीं, ठीक लग रहा है, मतलब एक अलग सी लुक बना दे रहा है। अब ये नहीं भी होता तो शायद और भी अच्छा लगता शूज़। पीछे अगर आप देख सकते हैं यहाँ पर red tape की लेबलिंग की गई है, यहाँ पर ब्रांड का नेम। और अगर अंदर से बात करें, एक ही शूज़ मतलब एक ही पैर मैंने अभी डाल कर देखा, साइज़ चेक कर रहा था, सात नंबर के मेरे को नॉर्मल शूज़ आते थे और ये वाला भी मैंने सेवन नंबर ऑर्डर किया है। तो शूज़ मेरा ठीक है, परफेक्ट है। छोटा बहुत थोड़ा बहुत आगे से चोंच है वो चल जाता है, कोई इशू नहीं है उसमें, ठीक है। और अगर हाइट की बात करें तो हाइट भी काफ़ी अच्छी इससे इंक्रीज़ हो जाती है, मतलब सोल भी काफ़ी अच्छा इसमें हाइट के लिए दे रखा है। अंदर से बात करें तो अंदर से काफ़ी अच्छी सॉफ्ट कुशनिंग की गई है, काफ़ी अच्छा कपड़ा फैब्रिक यूज़ किया है। अंदर से ग्रीन कलर की ये लेबलिंग देखने को मिल जाएगी red tape की। और जब मैंने अपना आ, ये वाला फुट अंदर डाला तो यहाँ से थोड़ा सा मुझे ऐसा लगा कि पहनते समय थोड़ा टाइट था, बट जितने लेसेस थे मैंने सारे उतार दिए, सारे खोल दिए, काफ़ी अच्छे लूज़ करे, तब जाके मेरा आ, जो पैर है वो आप आराम से अंदर गया और साइज़ वगैरह कंफर्ट वगैरह कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। लेकिन हाँ, पहली बार पहनकर मैं एक ही साइड का पहनकर चला और उसी में आप ये लाइन देख सकते हो, ये ये जो लाइन आपको दिखाई दे रही है ऊपर से हल्की सी, जैसे शूज़ चलते हैं तो इस तरह का मुड़ता है ना शूज़, ये तो इस तरह का ये लाइन पड़ गया है। अब मुझे हमेशा शूज़ में इसी से डर लगता है कि यार यहाँ से शूज़ फट ना जाए। वैसे मेरे पास एक दूसरे प्यूमा के भी शूज़ हैं, उनमें ऐसा कुछ नहीं हुआ है अभी तक इशू, मतलब लाइन तो पड़ी है बट वो टूटे कटे नहीं हैं। तो बस ब्रांड में यही चाहिए कि एटलीस्ट ये कटे ना, लगभग साल दो साल तो आराम से निकाल जाए, राइट। गाइज अगर मैं प्राइस की बात करूं कितने के ये मुझे पड़े हैं, तो आप बिल देख सकते हैं यहाँ पर आपको सिक्सटीन हंड्रेड सेवेंटी नाइन रुपीज़ के ये शूज़ मैंने ऑर्डर किए हैं Myntra से। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया, जिसको ऑर्डर करना है कर सकता है। सोलह सौ अस्सी रुपये के ये शूज़ मेरे को पड़े हैं फिलहाल। अगर मैं बताऊँ तो सोलह सौ अस्सी में ये शूज़ ठीक है यार, बाका बूची और जो दूसरे न्यू ब्रांड्स हैं उनसे तो फ़िलहाल बेटर है। और Myntra से ऑर्डर किए हैं तो ईजिली रिटर्न हो सकते हैं, ईजिली आपको रिफंड भी हो जाएगा, आप रिप्लेस कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, राइट। लेकिन जैसे आप दूसरे न्यू ब्रांड्स को ऑर्डर करते हो सिर्फ उन्हीं की साइट से, तो वो उनको रिप्लेस करने के लिए भी, उनको चेंज करने के लिए, उनको रिटर्न करने के लिए बहुत सारी हमें दिक्कत देखनी पड़ती है।
सो गाइज अब मेन बात आती है, क्या ये शूज़ आपको परचेज करने चाहिए, मतलब वैल्यू फॉर मनी होंगे? तो हाँ, मैं पाँच में से चार बार ऐसा कहूँगा कि आप इन शूज़ को परचेज कर सकते हो। अपने कैजुअल, अपने किसी भी प्रोग्राम, किसी भी एक्टिविटी में इसको पहन कर जाओगे ना, तो सच में लोग बोलेंगे कि नहीं अच्छे शूज़ हैं, इतना ही है। और आपको खुद को भी कंफर्ट फील होगा, तो आप इसको परचेज कर सकते हो। मैं इसको रिकमेंड कर रहा हूँ, ठीक है। बाकी आपके ऊपर है, थोड़ा रिव्यूज़ वगैरह देख लेना है Myntra पर, अमेज़ोन पर, जहाँ पर भी आप चेक करो। कहीं ऐसा मत बोलना विशाल भाई आपके चलते हमने गलत शूज़ परचेज कर लिए, लेकिन ईजी रिटर्न है, ईजी एक्सचेंज है Myntra पर, तो वो भी आप फिर कर सकते हैं, राइट। तो चलिए गाइस, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर आप चैनल पर नए आए हो, और ऐसी वीडियोस आपको मिलती रहेंगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।